हाय फ्रेंड, मैं प्रतिमा शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूट्यूब परिवार में, जिसका नाम है DIGITAL KAUSHAMBI। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको ईवीएस की क्लास थर्ड से लेकर फोर्थ तक ncert के वो सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगी जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हालांकि इनमें से बहुत से पॉइंट CTET के एग्ज़ाम में रिपीटेड भी हैं, तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को बीच में स्किप बिल्कुल भी मत करना। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और हर पॉइंट को अच्छे से समझना। हर पॉइंट अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये पॉइंट यानी कि इस वीडियो को देखने के बाद मैं गारंटी से कह सकती हूँ कि आपको ncert की बुक्स उठाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो में आपको ncert की क्लास थर्ड से लेकर क्लास फोर्थ तक के सभी इसका जो ईवीएस का निचोड़ है वो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो मैं अगला वीडियो बनाऊंगी वो क्लास फिफ्थ से रिलेटेड होगा, उसमें मैं क्लास फिफ्थ के ईवीएस से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को उसमें कवर करूंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, अपने फ्रेंडों के साथ ज़रूर शेयर करना जिससे उनको भी बेनिफिट मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जिससे मैं जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। जो आज का हमारा पहला पॉइंट है वो है कि जो चूहे होते हैं उनमें क्या होता है, देखने की क्षमता तो कम होती है लेकिन उनमें सूंघने की, छूने की और टेस्ट करने की क्षमता अच्छी होती है। नागपुर के जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, दाल में चीनी डालते हैं और डांस में हाथ और चेहरे के जरिए भावनाएं दिखाई जाती हैं, उन्हें मुद्रा भाव कहते हैं। पक्षियों के जो पंख होते हैं उन्हें क्या करते हैं, उड़ने में मदद करते हैं और गर्माहट भी देते हैं। पक्षियों के पुराने पंख झड़ते रहते हैं और जो नए पंख हैं वो आते रहते हैं। ब्रेल लिपि की अगर बात करें तो ये एक मोटे कागज़ पर लिखी जाती है जिसमें एक नुकीली चीज़ से क्या किया जाता है, बिंदुओं को उभारा जाता है। और जो ब्रेल लिपि होती है उसमें उभरे हुए जो बिंदु होते हैं उनको किसके सहारे, उंगलियों के सहारे पढ़ा जाता है। और ब्रेल लिखावट उन लोगों के लिए होती है जो कि आंखों से नहीं देख पा सकते हैं। वो क्या करते हैं, उन बिंदुओं को छू करके समझते हैं कि वहाँ पर क्या लिखा हुआ है। ब्रेल लिपि लुइस ब्रेल के, जो कि फ्रांस के थे, उनके नाम पर इस लिपि का नाम रखा गया है। यह स्क्रिप्ट यानी कि जो लुई ब्रेल है वो छह बिंदुओं पर आधारित है और अब यह क्या है, कंप्यूटर के प्रयोग से भी लिखी जा सकती है। अगर बात करें कि शुरुआत में जो बर्तन होते थे वो चिकनी मिट्टी के, जो शुरुआती में जो बर्तन बनाने का दौर आया उसमें क्या था, बर्तन जो होते थे वो पत्थर या चिकनी मिट्टी के बनाए जाते थे। श्रीनगर में प्रसिद्ध कहवा चाय बनाई जाती है और जो डल लेक है वो कहाँ पर है, वो श्रीनगर में है। बात करें अगर शिकारा नाम की जो नाव है वो उससे टूरिस्ट क्या करते हैं, डल लेक में इंजॉय करते हैं। और जो हाउस बोट है वो फ्रेंड्स कहाँ पर पाई जाती है, श्रीनगर में पाई जाती है। पक्षी जो पक्षी जो होते हैं वो क्या करते हैं, कीड़ों को खा लेते हैं, जिससे क्या होता है, ये फलों को कीड़ों से बचाते हैं।
अगला पॉइंट देखेंगे फ्रेंड्स कि जो बज्जू नामक गांव है वो कहाँ पर है, राजस्थान में है। और इसको हमें समझने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है, सिंबल्स की आवश्यकता पड़ती है। यानी मैप को समझने के लिए हमें किसकी आवश्यकता पड़ती है, सिंबल्स की आवश्यकता पड़ती है। और अगर हम बात बच्चों से रीयूज वाटर के बारे में डिस्कशन करें तो बच्चों में जल संरक्षण के प्रति जागरूकता आएगी। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे फ्रेंड्स, कह रहा है कि जो हांगकांग है वहाँ पर क्या होता है, सांप खाए जाते हैं और इसके जो सूप होता है उसको लिंगहू फेन कहते हैं। सांप कहाँ पर खाए जाते हैं, हांगकांग में खाए जाते हैं और इसका जो सूप होता है उसे लिंगहू फेन के नाम से जाना जाता है। अगर बात करें कश्मीर में तो कश्मीर में सरसों के तेल से मछली को पकाकर खाते हैं, जबकि गोवा में नारियल के तेल से मछली को पकाया जाता है। अगर बात करें टैपियोका की तो ये एक प्रकार का फल है जो कि केरल में उबालकर नारियल की चटनी के साथ खाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, वल्चर या गिद्ध ये जो होते हैं ये क्या करते हैं, मरे हुए जानवरों को खाते हैं। हमिंग बर्ड की जो चोंच होती है वो सुई की नोक के जैसे होती है और जो कबूतर की चोंच होती है वो गुलाबी रंग की होती है और इनके जो पंख होते हैं वो ग्रे कलर के होते हैं। अगर बात करें असम में तो यहाँ पर जो घर बनाए जाते हैं फ्रेंड्स वो 10 से 12 फुट ऊपर बनाए जाते हैं। अब क्यों बनाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर बारिश होती है जिसके कारण से क्या होता है, पानी में घर में पानी भरने का खतरा बना रहता है। तो यहाँ पर क्या करते हैं कि ये 10 से 12 फुट ऊपर घर को बनाया जाता है और घर के अंदर भी जो लकड़ियों का ही प्रयोग किया जाता है, यानी घर के अंदर भी लकड़ियों का ही प्रयोग किया जाता है। अगर बात करें फ्रेंड्स मनाली में तो मनाली में पत्थर और लकड़ी दोनों से घर बनाए जाते हैं क्योंकि यहाँ पर बारिश के साथ साथ क्या होता है, बर्फ भी पड़ती है। राजस्थान में मड जो कि एक प्रकार की गीली मिट्टी है, मड क्या है, एक प्रकार की गीली मिट्टी है जिससे वहाँ पर घर बनाए जाते हैं और जो छत होती है, जो घर के छत होते हैं वो झाड़ियों से बनाए जाते हैं। राजस्थान के जो लोग होते हैं वो टैंक को क्या कहते हैं, टंका भी बोलते हैं। राजस्थान के जो लोग होते हैं वो अपने घर के आंगन में गड्ढा बनाते हैं जिससे वो क्या, और अपनी जो छत बनाते हैं उसको ये ढलानदार बनाते हैं, जिससे क्या होता है कि जो बारिश का पानी होता है वो आंगन के गड्ढे में आकर गिरता है और ये उसका उपयोग दैनिक जीवन में करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन ही बनता है कि कहाँ पर लोग आंग अपने घर के आंगन में गड्ढा बनाते हैं, तो कहाँ पर बनाते हैं, राजस्थान में बनाते हैं। और ये अपने छत को कैसे बनाते हैं, ढलानदार भी बनाते हैं और ये बारिश के पानी को इकट्ठा कर लेते हैं और उसी का यूज ये दैनिक लाइफ में भी करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, बांस और रस्सी से बने पुल भारत के असम राज्य में पाए जाते हैं। यानी बांस और रस्सी से बने जो पुल होते हैं उनका उपयोग कहाँ पर किया जाता है, असम राज्य में किया जाता है। असम राज्य में बहुत अधिक बारिश होती है और कभी-कभी वहाँ पर घुटनों तक पानी भर जाता है। अगर बात करें फ्रेंड्स ट्रॉली की, तो जो ट्रॉली का यूज होता है वो कहाँ पर किया जाता है? लद्दाख में किया जाता है। कहाँ पर किया जाता है फ्रेंड्स? लद्दाख में। फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो को देखेंगे और इसके बाद जो लास्ट ईयर पेपर हैं उनको उठाएंगे और देखेंगे कि आप वहाँ से कितने क्वेश्चन यहाँ से कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप कितने क्वेश्चन वहाँ से कवर कर पा रहे हैं। फ्रेंड्स मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपके 15 मार्क्स कहीं पर नहीं गए अगर आप वीडियो को अच्छे से देखते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। केवल दो वीडियो से ही आपका वहाँ से 15 मार्क्स कवर हो जाएंगे। अगर बात करें फ्रेंड फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट की, तो सीमेंट का पुल। तो जो सीमेंट का पुल होता है वो यह सीमेंट, ईंटों तथा लोहे के सरियों से बना होता है और ये नॉर्मल एरिया पे इसका यूज किया जाता है। यानी जो सीमेंट का पुल होता है वो नॉर्मल एरिया पे आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें वल्लम की, तो ये वल्लम जो है ये केरल में नदी पार करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ये क्या है? एक लकड़ी की बनी छोटी नाव होती है। और ऊँट गाड़ी राजस्थान में एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए बैलगाड़ी का यूज किया जाता है, ऊँट सॉरी ऊँट गाड़ी का यूज किया जाता है कि जो कि रेत में भी चल सकती है। अगर बात करें बैलगाड़ी की, तो जो बैलगाड़ी होती है ये मैदानी इलाकों में इसका उपयोग किया जाता है। अक्सर आपको गांव, जो मैदानी इलाकों के गांव होते हैं वहाँ पर इसका यूज आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखेंगे जुगाड़। ये क्या है? ये आगे से मोटर बाइक की तरह दिखती है और इसके पीछे लकड़ी के फट्टे से एक ट्रॉली नुमा बना होता है, तो इसको जुगाड़ कहते हैं। फिर जब हम पैर बर्फ पर चलते हैं तो हमें अपने पैर को क्या करना चाहिए? ध्यान से जमाना चाहिए। अगर बर्फ जमी हुई है तो पैर भी फिसल सकता है। और अगर बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में उबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते वहाँ पर पाए जाते हैं। पक्षियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन उनके सिर के दोनों तरफ छोटे-छोटे छेद होते हैं। यह पंखों से ढके होते हैं और इन्हीं की मदद से ये पक्षी क्या करते हैं? सुनने का काम करते हैं। इसी प्रकार से जो छिपकली होती है इसके भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं जो बहुत ध्यान से देखने पर दिखाई देते हैं। और इसी प्रकार से जो मगरमच्छ होता है उसके भी छोटे कान, छेद जैसे कान होते हैं, लेकिन उसे आप आसानी से देख नहीं सकते हैं। अगर बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो जो जानवरों की खाल पर डिजाइन उनके शरीर पर बाल होने के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट को ध्यान से समझना है। क्या कर रहा है कि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीटेड मिलेंगे फ्रेंड्स आपको, जब आप पेपर देखेंगे तब आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा। देखेंगे कि जो एक बड़ा हाथी होता है वो एक दिन में 100 किलो से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है, लेकिन ये आराम बहुत कम करता है। ये एक दिन में केवल 2 से 4 घंटे ही सोता है। हाथी को पानी और कीचड़ में खेलना बहुत पसंद होता है, इससे क्या होता है, इसके शरीर को ठंडक मिलती है।
और जो तीन हाथी के जो कान होते हैं वो पंख जैसे होते हैं। गर्मी लगने पर हाथी क्या करता है, अपने कान को हिलाकर हवा करता है। तीन महीने के जो हाथी का वजन होता है वो लगभग 200 किलोग्राम के आसपास देखने को मिलता है। हाथी के झुंड में केवल हथनियाँ और बच्चे ही होते हैं। झुंड की जो सबसे बुजुर्ग हथनी होती है वही पूरे झुंड की नेता होती है। हाथी के एक झुंड में 10 से 12 हथनी और बच्चे होते हैं। 14 से 15 साल तक के जो हाथी होते हैं वो झुंड में रहते हैं। इसके बाद वो क्या करते हैं, झुंड को छोड़ देते हैं। इसके बाद हाथी जो होते हैं वो परेशानी आने पर एक दूसरे की मदद करते हैं। राजस्थान के खेजडली गांव में खेजड़ी नाम के बहुत सारे पेड़ थे। खेजड़ी गांव के जो लोग थे इस पेड़ों को कटने से बचाने के लिए आज से 300 साल पहले पेड़ों से चिपक कर खड़े हो गए थे। उसके बाद से यहाँ के लोग क्या कहलाए, बिश्नोई कहलाए। यहाँ पर पेड़ों और जानवरों की रक्षा ये लोग करते हैं। रेगिस्तान में होते हुए भी यह इलाका क्या है, हरा भरा है और जो जानवर होते हैं यहाँ बिना किसी डर के इधर उधर घूमते हैं। अगर बात करें खेजड़ी की तो यह रेगिस्तानी इलाकों में खूब पाया जाता है। इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इस पेड़ की जो छाल होती है वो दवा के काम आती है और इसकी लकड़ी में कभी कीड़ा नहीं लगता है। इसकी पेड़ की जो फलियाँ होती हैं वो सब्जी के काम आती हैं और जो पत्तियाँ होती हैं वहाँ के जो जानवर होते हैं उसको को खाते हैं और जो बच्चे होते हैं उस पेड़ की छाया में खेलते हैं। अगर बात करें बिहार मुजफ्फरनगर लोचावा गांव की तो इस इलाके में लीची के पेड़ बहुत पाए जाते हैं। लीची के फूल मधुमक्खियों को बहुत लुभाते हैं, इसलिए इस क्षेत्र के जो लोग होते हैं वो मधुमक्खी पालन का काम करते हैं। मधुमक्खी पालन का जो सरकारी कोर्स भी होता है। और बात करें अगर कि मधुमक्खी के अंडे देने का टाइम क्या होता है तो वो जो टाइम होता है अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक होता है और यही अच्छा समय होता है मधुमक्खी के पालन का। लीची के फूल जो होते हैं वो फरवरी में खिलते हैं। मधुमक्खी के एक बक्से से 10 किलो शहद प्राप्त होती है। अगर बात करें मधुमक्खी की छत्ता की तो हर एक छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है और एक श्रमिक मधुमक्खी होती है, जो कि अगर बात करें रानी मधुमक्खी की तो ये इसका काम क्या होता है, अंडे देना होता है। और छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मधुमक्खियाँ होती हैं तो उन्हें श्रमिक मधुमक्खी के नाम से जाना जाता है। ये क्या करती हैं, शहद के लिए फूलों का रस भी यही मधुमक्खियाँ ढूंढती हैं। और जब किसी मधुमक्खी को पता चल जाता है तो वह क्या करती है, एक प्रकार का नाच करती है, यानी डांस करती है, जिससे दूसरी मक्खियों को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है, यानी नृत्य के द्वारा एक दूसरे को संदेश पहुँचाने का काम करती हैं। काम करने वाली मधुमक्खियाँ इसी तरह से शहद बनाती हैं और छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है। बच्चों को पालने का काम भी यही श्रमिक मधुमक्खियाँ ही करती हैं। रानी जो मक्खी होती है वो केवल अंडे देने का काम करती है। अगर बात करें चींटियों की तो चींटियाँ भी मिलजुल कर रहती हैं और इनका भी काम बटा होता है। जो रानी चींटी होती है वो अंडे देने का काम करती है, सिपाही चींटी जो होती है वो बिल का ध्यान रखती है और जो काम करने वाली चींटियाँ होती हैं वो भोजन ढूंढ कर कर के बिल तक लाती हैं। और इसके बाद हम देखेंगे जो दीमक और ततैया होते हैं ये भी समूह में रहते हैं। अगर अगले पॉइंट की बात करें तो गांधीधाम, अहमदाबाद, वलसाड ये सब कहाँ पर हैं, गुजरात में हैं।
कोझिकोड कहाँ पर है? ये केरल में है। अगर बात करें मडगांव की तो ये गोवा में है। नेक्स्ट देखेंगे कि गोवा से केरल तक के रेल के रास्ते में बानवे सुरंगें और 2000 पुल पाए जाते हैं। अगला देखेंगे, मलयालम में माँ की जो बड़ी बहन होती है उसे वलियम्मा कहा जाता है और जो माँ की माँ होती है उसे अम्मू माँ कहा जाता है। केरल में पानी के इधर उधर जाने के लिए फेरी का इस्तेमाल किया जाता है। और आंध्र प्रदेश के जो लोग होते हैं वो लोग एक विशेष कैंप लगाते हैं और इस कैंप में क्या किया जाता है, जो कम उम्र की शादीशुदा लड़कियां होती हैं उनको फिर से स्कूल भेजने में ये लोग मदद करते हैं। कबड्डी खेल में छेड़गुडू, हू तूतू, हा डूडू, छू किट किट, कबड्डी कबड्डी आदि आवाज़ें निकाली जाती हैं। अगर बात करें फ्रेंड्स कल कर्णम मल्लेश्वरी की, तो इनके बारे में आपको पाँच से छः चीज़ें ज़रूरी हैं यहाँ पर याद रखना। अगर बात करें कर्णम मल्लेश्वरी तो ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हैं, यानी कि ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। और ये क्या हैं? ये एक वेट लिफ्टर हैं और इन्होंने बारह साल से ही क्या किया था, वेट लिफ्टिंग का काम शुरू कर दिया था, यानी ये वे, वेट लिफ्टिंग की प्रैक्टिस करने लगी थी और यह 130 किलोग्राम तक अभी भार उठा सकती हैं। और इनके जो पिताजी हैं वो पुलिस में क्या है, कांस्टेबल हैं, यानी पुलिस में हवलदार हैं। और इन्होंने अभी तक 29 मेडल अंतर्राष्ट्रीय यानी भारत के बाहर कर्णम मल्लेश्वरी ने अभी तक 29 मेडल जीते हैं। तो ये कुछ बातें हैं और इनकी जो बहनें हैं वो भी वेट लिफ्टिंग की प्रैक्टिस करती हैं। तो यहाँ से सात चीज़ें हैं जो आपको कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में याद रखना है। एक तो ये हो गया कि ये कहाँ की रहने वाली हैं, आंध्र प्रदेश की। ये क्या है, एक वेट लिफ्टर है और ये अभी तक कितने किलोग्राम तक वजन उठा सकती हैं, तो 130 किलोग्राम तक। और इनके पिता जो हैं वो क्या है, हवलदार हैं। और इनकी जो और बहनें हैं वो भी वेट लिफ्टिंग का काम कर रही हैं और इन्होंने अभी तक 29 मेडल अंतर्राष्ट्रीय 29 मेडल जीते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो आपको कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में याद रखनी है और यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बात करें अगर नेक्स्ट पॉइंट की कि उत्तराखंड में पहाड़ों के बीच फूलों की घाटी स्थित है, यानी फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है, तो वो कहाँ पर स्थित है, उत्तराखंड में स्थित है। अगर बात करें मधुबनी की, तो मधुबनी जो है वो बिहार में एक जिला है। यहाँ पर त्योहार एवं खुशियों के मौक़ों पर घर की दीवारों पर और आंगन में खास तरह के चित्र बनाए जाते हैं। यह चित्र जो होते हैं वो पिसे हुए चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं और इन रंगों को बनाने के लिए नील, हल्दी, फूल, पेड़ के रंगों आदि का इस्तेमाल किया जाता है। और इन चित्रों में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पक्षी, मछलियाँ आदि जीव जंतु साथ में मनाए जा, बनाए जाते हैं। अगर बात करें उत्तर प्रदेश में तो यहाँ पर कचनार के फूलों की सब्जी बहुत बनाई जाती है। केरल में केले के फूलों की सब्जी बनाई जाती है और महाराष्ट्र में सहजन के पक सहजन के फूलों के पकौड़े बहुत प्रसिद्ध हैं। गुलदावरी जीनिया से भी रंग बनाए जाते हैं और उन रंगों से कपड़ों को रंगा जाता है। अगर बात करें उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिला की तो यहाँ पर इत्र के लिए ये जिला बहुत अधिक मशहूर है। उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले में फूलों से इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। अगर बात करें डेरा गाजी खान की तो ये कहाँ पर स्थित है? पाकिस्तान में। और मिट्टी में अगर गोबर मिला दे तो मिट्टी में क्या कीड़ा नहीं लगता है। लकड़ी को दीमक से बचाने के लिए नीम व कीकर की लकड़ियाँ फ्रेम पर बिछा दी जाती हैं। सोहना गांव यानी कि कहाँ पर है ये? हरियाणा में है। सोहना से दिल्ली जाने में रास्ते में क्या मिलता है? गुड़गांव मिलता है। और पानी को साफ करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है फ्रेंड्स? पानी को उबाल लेना। अगर बात करें बेलवनिका गांव की तो ये कहाँ पर है? कर्नाटक में है। अगर नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो जुलाई के महीने में प्याज उगाने का काम शुरू होता है। क्वेश्चन पूछ लेता है कि प्याज उगाने का महीना कौन सा होता है, तो वो आप बता सकते हैं कि वहाँ पर जुलाई। खूंटी की मदद से खेत की मिट्टी को नरम किया जाता है। अगला पॉइंट देखें फ्रेंड्स तो यहाँ पर है कि कर्नाटक में हल को कुरिए कहा जाता है। कर्नाटक में हल को क्या कहा जाता है? तो कुरिए कहा जाता है। कुछ पौधे होते हैं ऐसे कि जो बिना बोए ही अपने आप हो जाते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? खरपत खरपतवार कहते हैं। और खरपतवारों को खेतों से निकालना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर इनको नहीं निकाला जाएगा तो क्या होता है, सारा खाद पानी खरपतवार ही ले लेते हैं और जो फसल होगी वहाँ की कम होगी। इसलिए क्या किया जाता है कि खरपतवारों को खेतों से निकाल दिया जाता है। अगर प्याज को समय से ना खोदा जाए तो क्या होगा, वो ज़मीन के अंदर ही सड़ जाएगी। और अगर बात करें कर्नाटक में हंसिया को क्या कहा जाता है, तो वहाँ पर हंसिया को इलगे कहा जाता है। फ्रेंड नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर गिजू भाई बधेका। गिजू भाई ये गुजरात में रहते थे और वह बच्चों के लिए मज़ेदार किस्से, कहानियाँ और पत्र लिखा करते थे। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, बात करेंगे यहाँ पर कल कुछ पक्षियों के बारे में हम यहाँ से जानकारी प्राप्त करेंगे। तो जो कलचिड़ी होती है, कलचिड़ी के घोंसले में पौधे की नाजुक टहनी, जड़, ऊन, बाल, रुई सब बिछा होता है। कलचिड़ी की जो चोंच होती है वो अंदर से कैसी होती है फ्रेंड्स? लाल होती है। कलचिड़ी छोटे छोटे कीड़ों को खाती है। अगर बात करें कौवे की तो कौवे के घोंसले में लोहे के तार और लकड़ी की शाखाएं जैसे चीज़ें भी होती हैं। अगर फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें कोयल की तो जो कोयल होती है ये अपना घोंसला स्वयं नहीं बनाती, बल्कि ये क्या करती है, कौवे के घोंसले में अंडे दे देती है और जो कौवा होता है वो अपने अंडों के साथ साथ कोयल के अंडों को भी सेता है। कभी कभी जो कोयल होती है वो क्या करती है, कोयल इसके जो कौवा होता है उसके अंडे को फेंक देती है और वहाँ पर अपने अंडे रख देती है। कौवा जो होता है पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखेंगे कि फाख्ता। फाख्ता जो होता है वो कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी के पेड़ में घोंसला बनाता है। अगर बात करें गौरैया की, तो जो गौरैया होती है वो अलमारी के ऊपर और आईने के पीछे भी घोंसला बना लेती है। अगर बात करें यहाँ पर फ्रेंड्स कबूतर की, तो कबूतर जो होते हैं ये क्या करते हैं, पुराने मकान या खंडहर में अपना घोंसला बनाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर बसंत गौरी, तो यह गर्मियों में पेड़ों में टुक टुक करते हैं और पेड़ के तने में गहरा छेद बना करके उसमें अपने अंडे को रखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर दार्जिन चिड़िया है, तो दार्जिन चिड़िया अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को सी लेती है, यानी ये अपनी चोंच के द्वारा पत्तों को सी लेती है और उसको एक थैली के रूप में बना लेती है और उसी थैली में क्या करती है, अपने अंडे को रखती है। बात करेंगे फ्रेंड शकरखोरा की, तो यह किसी छोटे पेड़ या झाड़ी के लटकती डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाती है। अपने यहाँ लटकता हुआ घोंसला किसका होता है, तो ये किसका होता है, शकरखोरा का होता है। शकरखोरा अपना घोंसला बाल, बारीक घास, पतली टहनियाँ, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ की छाल के टुकड़े, मकड़ी के मकड़ी के जाले और कपड़ों के चिथड़ों से बनाते हैं। जो नर वीवर पक्षी होते हैं ये अपने अपने घोंसले बनाते हैं। अगर बात करें मादा वीवर पक्षी की, तो ये नर के बनाए हुए घोंसलों को देखती है और उनमें से जो इनको सबसे अच्छा लगता है उसमें क्या करती है, ये अपने अंडे देती है। अगर बात करें फ्रेंड्स केवल पक्षी की, तो अंडे देने के लिए ये घोंसला बनाते हैं और जब अंडों से बच्चे निकल आते हैं तो वह घोंसला छोड़ करके उड़ जाते हैं और ये घोंसला छोड़ करके पक्षी जो अलग अलग जगहों पर चले जाते हैं, जैसे पेड़, ज़मीन और पानी में। फ्रेंड्स अगर बात करें गाय की, तो गाय के आगे के दांत पत्तों को काटने के लिए छोटे होते हैं और घास चबाए चबाने के लिए क्या करती है, पीछे के दांत का यूज करती है जो कि चपटे और बड़े होते हैं। बिल्ली के दांत कैसे होते हैं, नुकीले होते हैं जो मांस को फाड़ने और काटने के काम आते हैं। सांप के दांत भी नुकीले होते हैं, लेकिन वो अपने हथियार जो उनके शिकारी हो, शिकार होते हैं उनको चबा करके नहीं, बल्कि वो क्या करते हैं उसको पूरा ही निगल जाते हैं। फ्रेंड्स अगर बात करें गिलहरी के दांत की, तो इनके दांत जो होते हैं वो हमेशा बढ़ते रहते हैं क्योंकि गिलहरी के दांत काटने और कुतरने के कारण हमेशा घिसते रहते हैं। अगर बात करें पर्यावरण शिक्षा केंद्र की, तो ये कहाँ पर है फ्रेंड्स, ये अहमदाबाद में है। गंदा पानी पीने से दस्त और हैजा हो सकता है। दस्त या उल्टी में शरीर का बहुत सारा पानी बाहर निकल जाता है, इसलिए पानी की कमी को पूरा करने के लिए क्या करना चाहिए, थोड़ी थोड़ी देर में पानी को पीते रहना चाहिए। तो ये चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है। अगर बात करें होलगुंडी गांव, तो ये कहाँ पर पड़ता है, कर्नाटक में पड़ता है। और नलमंडा गांव कहाँ है, ये आंध्र प्रदेश में है। बाजार गांव कहाँ पर है, ये महाराष्ट्र में है। और बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो घास की जो जड़ें होती हैं वो बहुत मजबूत होती हैं, इन्हें खुरपी से खोदकर ही निकाला जा सकता है।
घास का पौधा जितना ज़मीन के ऊपर दिखता है उससे ये कहीं ज़्यादा हमें ज़मीन के अंदर फैला हुआ दिखाई देता है। बरगद के पेड़ की जो लटकन होती है वही उसकी जड़ी होती हैं, वे टहनियों से निकलती हैं और बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती हैं। यानी बरगद की लटकन वाली जड़ें मजबूत खंभों की तरह पेड़ को क्या करती हैं, सहारा देती हैं। बात कर लेते हैं रेगिस्तानी ओक की, तो ये रेगिस्तानी ओक का जो पेड़ होता है वो ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तान में पाया जाता है और उसकी जो ऊंचाई होती है वो 11 से 12 फीट होती है। इसमें पत्तियां बहुत कम पाई जाती हैं। इस रेगिस्तानी ओक जो पेड़ की जड़ें होती हैं वो 200 से लेकर के 300 फीट तक गहराई तक जाती हैं। जब तक कि वो पानी को नहीं पा लेती तो वो तब तक नीचे अपनी जड़ें ले जाती हैं। रेगिस्तानी ओक का जो पेड़ होता है उसके तने में पानी जमा होता है। जब कभी इस इलाके में पानी की कमी होती है तो वहाँ के लोग इसके तने में अंदर पतला पाइप डाल करके पानी को निकाल लेते हैं। अगर बात करें स्टूडेंट्स बिहू का त्यौहार, तो ये कहाँ पर मनाया जाता है? असम में मनाया जाता है। और कब मनाया जाता है? चावल की नई फसल कटने पर बिहू का त्यौहार मनाया जाता है। भेला घर क्या है? ये असम में घास और बांस से बना घर होता है। अगर बात करें उरुका की, तो ये बिहू से पिछले दिन की शाम वाला दिन, बिहू से जिस दिन बिहू का त्यौहार मनाया जाता है उससे पिछले दिन की शाम को उरुका कहा जाता है। अगर बात करें बोरा व चेवा की, तो ये चावल के दो प्रकार हैं जो पकने के बाद कैसे चिपचिपे हो जाते हैं और इसे कहाँ पर खाया जाता है? तो असम में खाया जाता है। चेवा और चावल ताव कढ़ाई में आग में रखकर उसमें पानी उबालते हैं और भीगे हुए चावल से भरी हुई कढ़ाई उस पर रख देते हैं और उसे केले के पत्तों से ढक देते हैं और जो थोड़ी देर बाद होता है चावल खाने के लिए तैयार हो जाता है। और बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो असम में चाय के साथ पीठा दिया जाता है। पीठा क्या है? ये एक बना हुआ केक है जो भारत के असम, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में ज़्यादा खाया जाता है। बिहू के त्यौहार में औरतें जो होती हैं वो पीले रंग के कपड़ों को पहनती हैं और लड़कियां जो होती हैं रंग बिरंगी मेखला चादर पहनती हैं। अब बात करें भात सुख, तो ये क्या है? तो ये चावल और रसे वाली सब्जी होती है। पोचमपल्ली क्या है? पोचमपल्ली ये आंध्र प्रदेश इस जिले के जो लोग होते हैं, पोचमपल्ली इस जिले के जो अधिकतर लोग होते हैं वो बुनकर होते हैं और इस बुनाई को पोचमपल्ली के नाम से जाना जाता है। मलयालम में चिट्टयप्पन को पिता का छोटा भाई, यानी पिता के छोटे भाई को क्या कहा जाता है? चिट्टयप्पन कहा जाता है। किस भाषा में कहा जाता है, कहाँ पर कहा जाता है? मलयालम में। और जो कुचम्मा होती है वो पिता के छोटे भाई की पत्नी, यानी पिता के छोटे भाई की पत्नी को क्या कहा जाता है? कुजम्मा कहा जाता है। केरल को मसालों का बगीचा कहा जाता है। और अगर बात करें लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म की, तो ये पहली महिला हैं जिन्होंने पूरी परेड की कमान संभाली थी। धन्ना मंडी गांव कहाँ है? ये राजौरी जम्मू कश्मीर में स्थित है। जब परेड होती है तो पीछे चार टुकड़ियाँ चलती हैं। पूरी परेड में 36 निर्देश देने होते हैं।
यानी जो जब परेड होती है तो उसके पीछे कितनी टुकड़ियाँ चलती हैं? चार टुकड़ियाँ चलती हैं और पूरी परेड में छत्तीस निर्देश देने होते हैं। अगर बात करें इस कटोपो पुल की तो ये लद्दाख का एक गांव है और लद्दाख में माँ को क्या कहा जाता है? आमाले, पिता को आबाले और बाबा को क्या कहा जाता है? मे मेले कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ये सारे पॉइंट्स हैं जो आपको सीटेट के एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल बनाएंगे। फ्रेंड्स वीडियो को ज़रूर दो तीन बार देखना, जिससे आपके क्वेश्चन एक भी बिल्कुल वहाँ पर गलत नहीं होंगे, बिल्कुल ना के बराबर आपके क्वेश्चन गलत होने की संभावना होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को दो तीन बार ज़रूर देखें, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें और अगर फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए। फ्रेंड्स अगर आपको नेक्स्ट वीडियो की ज़रूरत हो, आपको लगे कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं देखूँगी कि आप लोग मुझसे क्या चाहते हैं। एक बार फिर से friends, thanks for watching this video.